अच्छा सुनो, सब्सक्राइब करते वक्त ना घंटी बजा देना ताकि जब मैं ऑनलाइन आऊँ तो तुम्हारे फ़ोन की भी घंटी बजे। <laughs>
नमस्कार दोस्तों, मैं kalakaar Rajeev Ranjan और आप लोग देख रहे हैं यूट्यूब चैनल kalakaar Jhakash. दोस्तों, जैसा कि आप अभी देख रहे हैं जो ये सात रंग के कलर, तो ये सात रंग के कलर बहुत ही महंगा कलर है। तो इसमें मैंने एक कलर अपने हाथों से बनाया है। तो जैसा कि सभी पेंट थोड़ा-थोड़ा मिला के जो है एक कलर मैंने बनाया है और ये सभी कलर का डिटेल्स मैं बता रहा हूँ। आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। जैसा कि आप देख रहे हैं सात कलर, तो सात कलर ये जैसा कि अभी आप देख रहे हैं, ये कलर जो है इंडुका का मेटेलिक एनोमोनसम कलर, ऑक्सफोर्ड ब्लू। तो ये जो है ऑक्साइड ब्लू, तो ऑक्साइड ब्लू में ये 200 एम एल का है। 200 एम एल जो है एक सौ सतासी रुपया इसका रेट है। जी हाँ दोस्तों, ये बहुत ही महंगा कलर है और ये चमक वाला है। तो हर पेंट में ये चमक वाला ही है, ये चमक वाला महंगा मिलता है। और ये रहा गोल्ड कलर, जिसका रेट आठ सौ तेईस, सॉरी दोस्तों आठ सौ तिहत्तर रुपया है। ये भी इंडुका का ही है पेंट, ये भी इसमें भी काफ़ी चमक है, सोना कलर है ये। जैसा कि आप देख रहे हैं बहुत ही अच्छा कलर है। ये भी महंगा ही है, लीटर पड़ रहा है आठ सौ तिहत्तर रुपये लीटर। तो ये रहा रेड कलर, सिग्नल रेड, ये भी है पेंट चमक वाला लाल कलर। तो इसका रेट जो है, इसका रेट सात सौ अड़तालीस रुपया लीटर। जी दोस्तों, ये भी बहुत महंगा कलर है। ये सब पीओपी में भरने के लिए खासकर डिजाइन बनाया, कलर बनाया गया है। और ये रहा आधा लीटर पेंट, तो आधा लीटर में जो है चार सौ चालीस रुपया इसका रेट है आधा लीटर का। ये भी रेड कलर है, सिग्नल रेड। और ये रहा एक सौ अड़तालीस रुपया का कॉपर, कॉपर पेंट, ये भी इंडुका का है। और ये देख सकते हैं ऐसा ही कलर है इसमें, कॉपर कलर। तो ये भी बहुत ही महंगा है, एक सौ अट्ठासी रुपया का दो सौ ग्राम है, कॉपर कलर है। और इसके बाद चलते हैं और कलर है तो मैंने बता रहा हूँ, ये रहा चॉकलेट कलर, एक सौ सतासी रुपया का दो सौ एम एल। जी दोस्तों, ये भी बहुत महंगा कलर है। सब है चमक वाला पेंट, इसमें चमक है, काफ़ी शाइनिंग है।
और इसके बाद मैं चलता हूँ, इसमें से सब कलर थोड़ा थोड़ा मिला के जो है मैंने डार्क ब्राउन कलर बनाया है। डार्क ब्राउन आप कहिए या तो आप इसको रेड ब्राउन भी बोल सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने थोड़ा सा एक पीओपी में भरने के लिए ये भी काफ़ी शाइनिंग है। और इसके बाद मैं चलता हूँ जामुनी कलर मैंने एक एस्टीनर से बनाया। तो ये रहा यूनिवर्सल Asian paint का एस्टीनर फास्ट वॉयलेट। तो फास्ट वॉयलेट से मैंने वाइट कलर में मिक्स करके बनाया है थोड़ा सा पीओपी में भरने के लिए। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने ये इसमें जो है वाइट कलर थोड़ा सा डाला, लगभग इसमें आधा लीटर वाइट कलर मैंने इसमें एक डब्बे में डाल दिया। तो डालने के बाद जो है आप देख सकते हैं एक डब्बे जो है 200 सौ एम एल जो है फास्ट वॉयलेट इसमें डाल दिए। फास्ट वॉयलेट डालने से एक डब्बे से ये कलर नहीं बनता, इसमें जो है पानी भी मिक्स करके थोड़ा मैंने डाल दिया। तो और इसके बाद मैंने इसको मिक्स कर रहा हूँ। तो मिक्स करने के बाद जैसा कि मैं देख रहा हूँ जो ये अभी लाइट ही कलर है, और डार्क करने के लिए कम से कम इसमें तीन डब्बे इसमें डालना पड़ता है तो डार्क कलर थोड़ा बनता है। जैसा कि आप देख रहे हैं जो एक डब्बे मैंने और डाला तो इसके बाद इतना डार्क हुआ, तो इसमें और मैंने मिक्स करूँगा एक डब्बे और। तो जैसा कि अभी देख सकते हैं इसमें मैंने मिक्स कर दिया है तीन डब्बे, तीन डब्बे में इतना कलर आया। तो उसके बाद मैं चलूँगा ब्रश लेने के लिए। तो ब्रश आप एक इंची और तीन इंची का आप इसमें यूज करेंगे। कम चौड़ा वाले पीओपी में जो है एक इंच का और ज़्यादा चौड़ा वाले पीओपी में तीन इंच का नॉर्मल बाल वाला ब्रश यूज करूँगा। तो जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें सिंगल कोट और डबल कोट जो है वाइट कलर इसमें मैंने मिक्स कर इसमें छत में लगा दिया। छत में लगाने के बाद जहाँ जहाँ मुझे पेंट करना है वहाँ मैंने और पीओपी में डिज़ाइन भरना है उस जगह पे मैंने छोड़ दिया। और सिंगल कोट करने के बाद जो है एक बार छत में जो है इसमें रगड़ाई करके डबल ही कोट करके फिनिशिंग कर देना चाहिए। उसके बाद ही आप पीओपी में डिज़ाइन भरिए। तो जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने ये जामुनी कलर, बैंगनी कलर जिसको बोलते हैं और purple, तो इसी कलर को पहने मैंने यूज किया पहले। तो जैसा कि ये कलर हो गया, तो इसको सूखने के बाद एक घंटे के बाद जो है बगल में कलर करेंगे ताकि जो कलर सूखा हुआ नहीं रहता है तो उसमें जो है लगाने के बाद जो है उसमें थोड़ा थोड़ा मिक्स हो जाने के कारण कुछ गलत तरीके से यूज हो जाता है। तो एक कलर सूखने देने के बाद ही दूसरा कलर करना चाहिए। तो ऐसा मैंने कर रहा हूँ। तो जैसा कि आप देख रहे हैं गोल्ड कलर और purple Colour मैंने भर दिया। इसी तरह सब पीओपी में जो है किया जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले पीओपी सीलिंग हो चाहे डिजाइन बना हुआ है चाहे छत हो, तो छत से ऊपर पहले आप प्राइमर एक कोट करेंगे। प्राइमर करने के बाद पहले पहले तो प्राइमर कर लेंगे, उसके बाद आप छत जहाँ जहाँ वाइट कलर करना है वहाँ वहाँ आप जो है वाइट कलर कर दीजिए। उसके बाद आप पीओपी सीलिंग जो भी है उसमें आप डिजाइन भरिए ताकि वाइट कलर इसमें नहीं जाए और कोई गलत तरीके से यूज ना करे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं एक इंच के बरस से ही इसमें यूज होता है। तो ये रहा चॉकलेटी कलर और रेड ब्राउन सब कलर इसमें मैंने जहाँ जहाँ है वहाँ वहाँ भर रहा हूँ और मेरे मिस्त्री भी कर रहा है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, तो दोस्तों एक तो लाइक बनता है इतनी वीडियो समझाने में, और आप लोग भी देखे होंगे बहुत अच्छा तरीके से और किए होंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं तो एक लाइक बनता है और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों, और आगे भी शेयर कीजिए ताकि मैं और भी अच्छा अच्छा वीडियो लेके चैनल पे आता रहूँगा और आप लोग भी सीखते रहिए और कराते रहिए और करते भी रहिए। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं ब्लू कलर ये काफ़ी शाइनिंग वाले पेंट है दोस्तों। जैसा कि मैंने सबसे पहले इसी पेंट ही के बारे में बताया जो कितना रेट का है और कौन सा कौन कौन सा कलर मैंने यूज करने वाला हूँ। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कितना दोस्त मुझे कमेंट भी किया था जो इस रूम का जो है पीओपी भरने का डिज़ाइन और कलर का वीडियो एक बनाइएगा, तो इसी के लिए मैंने बनाया है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, तो दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा आपको हर तरह का वीडियो, जैसा कि आप पुट्टी कैसे किया जाता है, प्राइमर कैसे किया जाता है, पीओपी सीलिंग और समोसम डिस्टेम्पर, सब वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आप वहां से क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं और अपना घर में कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं बहुत ही अच्छा कलर है दोस्तों। अगर एक लीटर लाइएगा तो कम से कम तीन लीटर तीन या चार रूम जो है पीओपी सीलिंग और प्लस माइनस का डिजाइन भर दीजिएगा तो पर भी थोड़ा सा बच भी जाएगा।
तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं golden, gold colour, blue colour, ये सब सिंगल कोट में नहीं आता है और इसको डबल करना पड़ता है। तो दोस्तों अगर आप इस पेंट का यूज करेंगे तो पेंट का यूज करने से पहले आप ध्यान रखें कि इसमें पानी मिक्स नहीं कीजिएगा, नहीं तो अगर पतला हो जाएगा तो चमक ज़्यादा नहीं आएगा और नहीं ज़्यादा कवरिंग आएगा। तो जितना हो सके आप उतना अच्छी तरह से कीजिए और अगर सीधा मोल्डिंग बना हुआ है तो सीधा धार से बनाइए और अच्छा तरह से कीजिए। तो इसी तरह मैंने बताया। तो आप लोग अगर कुछ दिक्कत हो गया हो समझने में तो मुझे कमेंट करें, कमेंट का रिप्लाई ज़रूर करूँगा और नेक्स्ट वीडियो में मैं मिलते रहूँगा। और दो रोज़ एक रोज़ के बाद दिवाली आने वाला है, तो दिवाली के हार्दिक शुभकामनाएं सभी दोस्तों को और प्यार भरा नमस्ते। तो बने रहे मेरे यूट्यूब चैनल पे, देखते रहे kalakaar Jhakash चैनल और सीखते रहें पेंट का काम, पेंट, पुट्टी, प्राइमर और सजावट का काम सीखते रहें। और मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ से सब वीडियो का लिंक मिल जाएगा। और चैनल पे जो डेढ़ सौ वीडियो है सब पेंट के बारे में, सजावट से लेकर डेकोरेशन सब वीडियो मिल जाएगा। आप सभी वीडियो को देखकर आनंद उठा सकते हैं और अपना घर में सजावट भी कर सकते हैं मेरा वीडियो देख के। तो दोस्तों आप लोग को बहुत अच्छा लगा होगा तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों के पास ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कितना अच्छा बन गया है। तो इसमें दीवार मैंने पिस्ता कलर किया है, तो वीडियो लेके नेक्स्ट वीडियो में मैं ज़रूर लेके आ रहा हूँ और इस रूम में कैसे कैसे मैंने दीवारों में कलर किया है। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए यूट्यूब चैनल kalakaar Jhakash. Good bye, good bye, good bye दोस्तों।